मैं आप सभी को नमस्कार करता हूँ मैं आप सभी को नमस्कार करता हूँ इसलिए नहीं कि मैं आप से डरता हूँ मैं आप सभी को नमस्कार करता हूँ इसलिए कि मैं आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ आये मैं तो मूल रूप से भाई हास वेंका कभी हूँ तो हास की कविताय सुनता हूँ और गीत उत पहले लिखता था मगर एक बार ऐसी हाधसा हुई कि गीत लिखना हमको छोड़ना पड़ा एक बार एक जगर गीत सुना रहा था तो जो उसके पहली पंक्ति सुना तो कोई त तो मैं का भाई देखिए तीसरी पंक्ति सुनाने जा रहा हूं अगर आप ताली नहीं बजाएंगे तो मैं बढ़ जाओंगा तीसरी पंक्ति सुनाया तब ही कोई ताली नहीं बजा तो ये काजमी पीछे से बजाया हमने का चली आपने सम्मान रख दिया तो उसे ने का कि अब भार में मत रही है मैं सुर्ती ठोंक रहा हूं तो ऐसी जब हाद्सा होई तो हम हासवेंग की कभ्ता लिखने लगए और हासवेंग की कभ्ता सुनाने लगए तो एक गुरू की है कि भई हासभेंग के कपता कैसे लिखे जाए तो उन्होंने का अरे बहुत आसान है इधर जो आप देखते हैं उसी को सब्दों में पिरो दीजिए वही हासभेंग है हासभेंग मुख्य प्रसुति है तो हमके काक्षुल दारान दे के हमको बताईए तो उ यह हासे हो गया एक राजनीतिक पार्टी वाला आया एक पोस्टर लगा दिया दिवार पर के हाथी पर मोहर लगा के बसपा को जीता है उसी के बगल में दूसरा लगा दिया साइकील पर मोहर लगा के सपा को जीता है उसी के बगल में तीसरा लगे दिया कि कमल पर मोहर लग करके भाज़पा को जीता है और उसी पर चौथा लगा दिया कि जाड़ू पर मोहर लगा के आपको जीता है सबसे नीचे एक सिनेमा वाला बहुत बड़ा पोस्टर लगा दिया हम सब चूर है एक आदमी जा रहा था उसको टरक के पिछले हिस्से से धका लगा हलका सा गिरते गिरते बचा सुचा उसका नमबर नोट कर ले पीछे घूम के दिखा तो उसके पीछे लिखा था नमस्ते फिर मिलेंगे फिर आगे बढ़ा तो दो टरक आमने सामने भीड़ गये थे दोनों टरक पर लिखा था हम किसी से कम नहीं आगे बढ़ा तो देखा कि एक मारती पर एक टरक चड़ी थी और टरक के पीछे लिखा था कभी तेरा दामन न छोड़ेंगे हम फिर आगे बढ़ा तो एक ट्रक खड़ी थी उसके पीछे एक टेंपू भीड़ गर के चूर हो गई थी चकना चूर ट्रक के पीछे लिखा था सतला तो गईला बेटा आगे बढ़ा तो एक ट्रक खाई में गिरी थी और सब उसको देख करे तो उसका पिछला हैसा उपर था सब देखे तो उसके पिछे लिखा था हम सुन highly कल की और बढ़ रहे हैं ऐसे हास्थ कि कभितायँ उप अपस्थी हैं आएए मैं आपको हास्थ की कभितायँ सुना यहाँ तो बहुत लोग हैं हम लोग तो जब आंतर में नंबर आता है तो दद्द्द सलोक के वल मिलते हैं तो हम जो कभी हासे बेंकर होते हैं इसके चिंता नहीं करते हैं इसलिए कि हम लोग हमारा खास करके मानना है कि सवठो सुवर दूहने के पेच्छ भंज दू लीजिए तो उँ अच्छा है कि चारही लोग हैं कमसकम ज्यानदार सुरता हैं आईए आपको एक हास के कभता सुना रहा हूँ आप सब का ध्यान चाओंगा देखिए आज काल बाबाओं का यूग चला है बाबा लोग कैसे परचार करते हैं मैं उसी पर करता सुना रहा हूँ एक सादू बाबाबा अपने चेलों के साथ चले जा रहा है थे संसी संसा लिये एक आदमी पूछा चेला से कि भाई ये कौन है कि हमारो गुरु है कि उत देख रहा है कैसे हैं कि बहुत पहुंचे हुए हैं कि पहुंचे हुए हैं कितनी उमर होगी देखें कैसे परचार करते हैं चेला करा 500 साल तो कहें अरे 500 साल इसनी उमर तुम कब से इनको जानते हूं कि 200 साल से तो हम ही जानते हैं ऐसे परचार करते हैं और ऐसे ही ऐसे आसाराम निकल जाते तो आईए आसाराम पर मैं आपको कफ़्टा सुना रहा हूं एक कफ़्टा सुनी आसाराम पर हासव्यं की है कि जेहल मैं रोई रोई कहें आसाराम की लागतायब जीनगी का होई यही सामो की लागतायव जिनगी का बहुत दिन डूब डूब पानी हम पियली जानत ना ही राली की आटा कजाई टेंगरी सासत में पड़ गयर अब मोर प्रान हो की लागतायव जिनगी का होई यही सामो अब तक कानून का सहात नईनी खूटी पहले तक घूसल फिर भीतरे गयर तूटी अब ससुरा निकले का ले तो नईनी नामो की लागतायव जिनगी का होई यही सामो एक ठे राम मोर पूरा कर देतन मनऊती कवनो बहाने राधे मा भी यहाँ यहूती तचेला बनाई उनके सलटायले इतकाम हो की लागतायव जिनगी का रामो रहीम सरवा बनल रहले कटर दूसरे के खेते में चलावत रहल्टे कटर जेना जोतवईले सो के भेजले सो सुरधाम हो की लागतायव जिनगी का होई यही साम हो रामो पाल सरवा रहल खूब फौँकत अब होई धरा में घूसके डाल रहल छौँकत ओहु का बाम कटा आयल नहीं काम हो की लागतायव ओहु का होई यही साम हो के आयासी में दूबलन सब बाबा नर नारी तब से आई गल बाबा फलहारी ओहु कुब बैट के चुसले स्लंगरायामो की लागतायव ओहु का होई यही साम हो की लागतायव दाती में से आयल एक्ठे दाती महराजो अतेईस बरिस से करत रहलो राजो अपने हिस्से भी कापर नियत कैल स्खाम हो की लागतायव ओहु का होई यही साम हो तब से प्रगट भैल हेली काप्टर बाबा यहु फैल उले हुए खूब आबा काबा यहु का सुब से यहु के खेत कर नापी होता सुब साम हो की लागता अब बहुत खुसी की बातें यहां महिलाएं हैं कई कई महिलाएं नहीं होती तो मैं पूरसों से कहता हूँ कोई घर जाके बताईए देखिए किसी कविता को लिखने का उद्यस होता है उससे सिच्छा भी मिले कि ध्यान से सुना बहु बेटी भव जाई अब मोके पर काम अई हैं तो हरे जमाई बववन के अंगुरी देबू पहुचा लेई हैं थाम हो की लागता अब और अंतिम पंक्तियां की कामल कहें कि सुना भाईयो भती जा बबवन के मीलल हुए आयासी कभी जा तराम से ही नाता रखा मत बनाया सारामों के